आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शेख महजबीन अलमास। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। ओडिशा में ट्रेन हादसे में दो यात्रियों की मृत्यु, 900 से ज्यादा घायल, सरकार ने दिए उच्च स्तरीय जांच के आदेश। नेपाल के प्रधानमंत्री आज इंदौर में आईटी कंपनी टीसीएस और इन्फोसिस का करेंगे दौरा। केंद्र सरकार के स्वच्छ जल से सुरक्षा अभियान पर अमल में मध्यप्रदेश अग्रणी राज्यों में शामिल और ग्वालियर जिला पंचायत को प्रदेश भर में मिला पहला स्थान। अब समाचार विस्तार से। ओडिशा में बालासोर के बहानागा स्टेशन पर हुए ट्रेन हादसे में मरने वालों की संख्या बढ़कर दो सौ सैंतीस हो गई है, जबकि 900 से ज्यादा लोगों के गंभीर रूप से घायल होने की आशंका है। रक्षा बलों, राष्ट्रीय आपदा मोचन बल और राज्य आपदा मोचन बल की टीमों सहित विभिन्न बचाव दल राहत अभियान में जुटे हुए हैं। ओडिशा में आज एक दिन के राजकीय शोक घोषित किया गया है। रेल मंत्रालय ने घटना की उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए हैं। ये दुर्घटना कल शाम करीब सात बजे हुई, जब शालीमार हावड़ा कोरोमंडल एक्सप्रेस बहनागा स्टेशन पर एक मालगाड़ी से टकराकर पटरी से उतर गई। बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट ट्रेन भी कुछ मिनट बाद उसी स्थान पर इन डिब्बों के कारण पटरी से उतर गई। इसके फलस्वरूप पंद्रह से सत्रह डिब्बे क्षतिग्रस्त हो गए हैं। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि मृत्यु के मामले में दस लाख, गंभीर रूप से घायल लोगों को दो दो लाख रुपए और मामूली रूप से घायल लोगों को पचास पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि दी जाएगी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने भी प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से प्रत्येक मृत के निकटतम परिजनों को दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्पकमल दहल प्रचंड ने कहा है कि भारत और नेपाल के बीच संबंधों में नए इतिहास की शुरुआत हुई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा कल उनके सम्मान में इंदौर में दिए गए रात्रि भोज में उन्होंने ये बात कही और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
भारत और नेपाल के परस्पर संबंधों में आई नई ऊर्जा का उल्लेख करते हुए प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने कहा कि इस बार प्रधानमंत्री NARENDRAMODI और नेपाल के बीच जो सहमति बनी है, उसके दूरगामी परिणाम होंगे। श्री दहल ने कहा कि परिवहन संपर्क, जल संसाधन और ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के परस्पर लाभ मिलेंगे। उन्होंने इसे भारत और नेपाल के बीच संबंधों में नए इतिहास की शुरुआत करार दिया। प्रधानमंत्री दहल ने देश के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर में स्वच्छता प्रबंधन के कार्यों को देखा। उन्होंने जैविक अपशिष्ट से बायो सीएनजी बनाने वाले संयंत्र का अवलोकन किया और इसी तरह का संयंत्र नेपाल में स्थापित करने में भी रुचि दिखाई। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
वहीं हमारे इंदौर संवाददाता ने बताया कि आज श्री दहल इकोनॉमिक जोन में IT company TCS और इन्फोसिस का दौरा करेंगे। वे दोपहर करीब सवा बजे इंदौर से दिल्ली के लिए प्रस्थान करेंगे। विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को भोपाल के रविन्द्र भवन में राज्य स्तरीय यूथ फॉर लाइफ कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। पर्यावरण विभाग द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे। कार्यक्रम से प्रत्येक जिले से youth for life volunteers, Ankur volunteers, अशासकीय और स्वयंसेवी संस्थाओं के साथ आम नागरिक भी वर्चुअली जुड़ेंगे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आत्मनिर्भर गौशाला हैकाथन के विजेताओं को पुरस्कार वितरित करने के साथ राज्य जलवायु परिवर्तन एवं भोपाल क्लाइमेट स्मार्ट सिटी कार्य योजना का विमोचन करेंगे। रामसर वेटलैंड साइट्स प्रमाण पत्र, वार्षिक पर्यावरण पुरस्कार और क्लाइमेट चेंज पीएचडी फेलोशिप के स्वीकृति पत्र का वितरण करेंगे। कार्यक्रम में ग्रीन सिटी के रैंकिंग की घोषणा होगी और सम्मान भी करेंगे। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने कहा है कि राष्ट्रीय एकता में शारीरिक समीपता महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि मानसिक, वैचारिक और भावनात्मक साम्यता का होना भी जरूरी है। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की प्रेरणा पर विगत दिनों गुजरात और महाराष्ट्र राज्य का स्थापना दिवस अखंडता का उत्सव के रूप में राजभवन में मनाया गया था। इसी क्रम में अन्य राज्यों के स्थापना दिवस पर अखंडता का उत्सव मनाया जाएगा। राज्यपाल कल विक्रम विश्वविद्यालय के स्वर्ण जयंती सभागार में तेलंगाना के स्थापना दिवस अखंडता का उत्सव समारोह को संबोधित कर रहे थे। उत्सव में मध्य प्रदेश और तेलंगाना के मूल निवासी मौजूद थे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आगामी मानसून में बाढ़ प्रबंधन की समग्र तैयारियों की समीक्षा के लिए कल नईदिल्ली में उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की। श्री शाह ने देश की बारहमासी बाढ़ समस्याओं को कम करने के लिए एक व्यापक नीति तैयार करने के लिए दीर्घकालिक उपायों की भी समीक्षा की। श्री शाह ने अगले वर्ष मार्च तक एक व्यापक सॉफ्टवेयर विकसित करने का निर्देश दिया। गृह मंत्री ने अधिकारियों को देश के प्रमुख जलग्रहण क्षेत्रों में बाढ़ के पूर्वानुमान और जल स्तर में वृद्धि पर नियंत्रण के लिए स्थायी प्रणाली बनाने के लिए केंद्र और राज्य एजेंसियों के बीच समन्वय को मजबूत करने का निर्देश दिया।
ये समाचार आप AKASHVAANI BHOPAL से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। सुरक्षित और स्वच्छ जल की उपलब्धता के लिए केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा स्वच्छ जल से सुरक्षा अभियान चलाया गया। अभियान की रिपोर्ट में मध्य प्रदेश को अग्रणी राज्य में शामिल किया गया है। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा 2 अक्टूबर 2022 से 31 मार्च 2023 की अवधि देशव्यापी अभियान में राज्य में पानी की गुणवत्ता की निगरानी और निरीक्षण की गतिविधियों का मूल्यांकन किया गया। प्रदेशों के प्रदर्शन का आकलन कर यह रिपोर्ट जारी की गई है। अभियान का लक्ष्य जल गुणवत्ता परीक्षण के लिए ग्राम, जिला एवं राज्य स्तर पर व्यापक जनभागीदारी और पानी की गुणवत्ता के बारे में जागरूकता उत्पन्न करना है।
पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग द्वारा संचालित योजनाओं के बेहतर क्रियान्वयन के लिए ग्वालियर जिला पंचायत को प्रदेश भर में प्रथम स्थान मिला है। जिला पंचायत ग्वालियर को ग्रेडिंग ए में ए प्लस मिला है। प्रदेश के सात अन्य जिलों को ए ग्रेड, इक्कीस जिलों को बी ग्रेड और उन्नीस जिलों को सी ग्रेड और तीन जिलों को डी ग्रेड दिया गया है। जिला पंचायत द्वारा जिले में पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग की योजनाओं को समय समय पर जन जन तक पहुंचाने के लिए अपनाई गई विशेष रणनीति के कारण यह सफलता मिली है। खंडवा जिले के बत्तीस तीर्थयात्री आज हवाई जहाज के माध्यम से गंगा सागर की तीर्थ यात्रा करने जा रहे हैं। खंडवा में आज सुबह सबसे पहले विधायक, महापौर, कलेक्टर और अन्य जनप्रतिनिधियों द्वारा गंगा सागर जाने वाले बुजुर्ग तीर्थयात्रियों का सम्मान किया जाएगा। सम्मान के पश्चात यात्रियों को बस के माध्यम से इंदौर रवाना करेंगे, जहां से वे हवाई मार्ग से इस यात्रा पर रवाना होंगे। बताया जाता है कि पूरे जिले से लगभग दो सौ दस बुजुर्गों ने गंगा सागर हवाई यात्रा के लिए आवेदन किए थे और उनमें से लॉटरी के माध्यम से बत्तीस लोगों का चयन किया गया। शिक्षा विभाग द्वारा दमोह जिले की अशासकीय शिक्षण संस्था गंगा जमुना उच्चतर माध्यमिक विद्यालय की मान्यता तत्काल प्रभाव से निलंबित की गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा विद्यालय के संबंध में गंभीर शिकायतें संज्ञान में आने पर कार्यवाही के निर्देश दिए गए थे। अधिकारियों के निरीक्षण में इस अशासकीय विद्यालय द्वारा विद्यार्थियों के लिए उचित व्यवस्थाएं न किए जाने और बालिकाओं को आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध न कराए जाने के तथ्य सामने आए हैं। तीसरे खेलो INDIA यूनिवर्सिटी गेम्स का समापन समारोह आज वाराणसी के टेक्नो स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर और खेल राज्य मंत्री निशीथ प्रामाणिक समापन समारोह में भाग लेंगे। पदक तालिका में पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ शीर्ष पर है। अमृतसर का गुरु नानक देव विश्वविद्यालय दूसरे और कर्नाटक का जैन विश्वविद्यालय तीसरे स्थान पर है। हॉकी में भारतीय पुरुष टीम ने कल लंदन में ली वैली हॉकी और टेनिस सेंटर में एफआईएच प्रो लीग में ओलंपिक चैंपियन बेल्जियम को पांच एक से हरा दिया। मिडफील्डर विवेक सागर प्रसाद ने खेल के पहले मिनट में भारत को बढ़त दिलाई। इससे पहले हरमनप्रीत ने पेनल्टी कॉर्नर के जरिए दो गोल किए। अमित रोहिदास और दिलप्रीत सिंह ने भी गोल किए। कल भारत का सामना ग्रेट ब्रिटेन से होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इंदौर प्रवास के दौरान कल रामनगर बस्ती में लाडली बहना योजना के अंतर्गत लाभान्वित महिलाओं को घर घर जाकर स्वीकृति पत्र प्रदान किए। इस योजना में एक हजार रुपये महीने की राशि दस जून से मिलना शुरू हो जाएगी। रेलवे प्रशासन ने जबलपुर से चलने वाली दस जोड़ी ट्रेनों में से सात से छब्बीस जून तक अब थर्ड एसी के अतिरिक्त कोच लगाए जाने का निर्णय लिया है। इस निर्णय से सैकड़ों यात्रियों को लाभ मिलेगा। डिंडोरी कलेक्टर ने कल जिला स्तरीय स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में बताया कि जिले में कुल छह सौ पचपन मतदाता केंद्र स्थापित किए गए हैं। मंदसौर में मलेरिया पर नियंत्रण के प्रचार प्रसार के लिए एक रथ को जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर सतीश गौड़ द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया।
खंडवा में भील समाज कल्याण समिति की मांग पर पंधाना विधायक राम दांगोरे ने टंटिया मामा की मूर्ति स्थापना के लिए एक लाख रुपए की राशि प्रदान की। आगरमालवा जिले के नलखेड़ा नगर परिषद द्वारा कल आयोजित किए गए कार्यक्रम में महिलाओं को लाडली बहना योजना के स्वीकृति पत्रों का वितरण किया गया। नर्मदापुरम के कन्या शिक्षा परिसर पवारखेड़ा में आयोजित नवनियुक्त शिक्षकों के पांच दिवसीय परिचयात्मक प्रशिक्षण के द्वितीय बैच के समापन अवसर पर कल तनाव प्रबंधन विषय पर चर्चा हुई। सतना जिले के चित्रकूट के रघुवीर मंदिर स्थित जानकी घाट में वाराणसी की तर्ज पर गंगा आरती का आयोजन किया गया। ग्वालियर संभागायुक्त दीपक सिंह ने शिवपुरी भ्रमण के दौरान जनसेवा अभियान और लाडली बहना योजना की समीक्षा की। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।